Next question 2002 का सवाल है। Question says if particles are moving with the same velocity then which has the maximum de-Broglie wavelength. हमारे ऑप्शन है Proton, अल्फा पार्टिकल, Neutron या फिर बीटा पार्टिकल। अगेन कॉन्सेप्चुअल सवाल है, कैलकुलेशन यहाँ पे खास इन्वॉल्व नहीं है। Now de Broglie wavelength जब हम पार्टिकल्स के लिए लिखते हैं तो हम लिखते हैं lambda will be equal to h divided by p, यानी कि लिखते हैं h by m v. Now अगर अपने चार पार्टिकल्स दिए हुए हैं जिनकी वेलोसिटी सेम है और h तो आपका यूनिवर्सल कांस्टेंट है ही, तो आपका लैम्डा जो है वो प्रोपोर्शनल हो गया वन बाय एम के। तो जिसका मास हमें बताना है मैक्सिमम wavelength किसकी होगी, तो जिसका मास सबसे कम होएगा उसकी wavelength सबसे ज़्यादा होएगी। सो अगर हम Proton, अल्फा पार्टिकल, Neutron और बीटा पार्टिकल की बात करें तो सबसे कम मास आपका बीटा पार्टिकल, बीटा पार्टिकल्स का होएगा। So which means option number D would be the right answer.